प्रमेशर के प्रिये लोगों इसरे भी बार हम प्रमेशर के वच्छन से जाने से पहले आए हम प्रात्ना करें प्रमेशर अमारे इस वच्छन को हाशिशित करें और हम से बातें करें हम उस वच्छन की अधार पे अपने जीवन को हम अरपन करने पाएं ठीक है आए प्रात्न करें सुर्गी पिता परमेश तेरह धन्यवाद करते हैं जो आस्मान और पृतिवी का अधिकारी तु है कुदावन तुने कहा सब कुछ जो आस्मान और पृतिवी में है सब कुछ मेरा है करके कुदावन हम तेरी सूति महिमा करते हैं इस दिन के लिए आज हमसे बातें करने के प्रभु जी हम तेरा लाको लाग धन्यवाद देते हैं कुदावन आप हमसे बातें कर हमारी हुरुदई में प्रभु तेरी वचन प्रभु जिस तरीका से प्रभु पहला यूग में जब पत्रस ने कड़े उक कर प्रचार किया प्रभु लोग अपने हुरुदई में छेद पाकर उन्होंने पूछने लगे हमें क्या करना चाहिए मन फिराना के मतलब क्या है करके जब उन्होंने पूछ रहे थे इसी तरह आज हमारे मन में होने पाएं एक बदलावट होने पाएं एक मन फिराने के बात होने पाएं हमें आशित कर पवितरात्मा की हातों में समर्प जैसे बच्ण में लिखा है, हम परमेश्र की नाम की महिमा के लिए किया करते हैं, आमेन, हललुया, वो कुछ भी क्यों न हो, जैसे पहुल Professor केता है, अगर तुम काते हो, या पीते हो, जो भी है, काम करते हो, सब कुछ हम परमिश्र की मखिमा के लिए ही करना चाहिए. प्रबोप को आशित करें, आए दूसरा इदिगास उसकी भी स्विय अध्याई के और हम पलटें. दूसरा इदिगास भी स्विय अध्याई. यहां पर जैसे आप अच्छे तेरे जानते होंगे यहोशबाद यहोशबाद राज्जा के बारे में हम पढ़ते हैं और किस तरीका से यहोशबाद राज्जा ने एक विजय को प्राप्त किया कैसा युद्ध नहीं किया लेकिन विजय को प्राप्त किया हम जानते हैं उन्होंने कैसा इस तरीका से विजय को प्राप्त किया आप जैसे जानते हैं स्तुदी के द्वारा है ना प्रेस प्रेस के द्वारा यहोशबात राजा ने बिना लड़े उन्होंने विजयता को प्रा अलम हुवा कि तीन देश की राजा ने उनके ब्रोध में युद करने के लिए आ रहे हैं अम्मोनियों, मुवाबियों और सेहिर पहाड की देश की राजा आ रहे हैं करके उन्होंने तुरंत क्या किया वचन तीन में लिखा है बीस का तीन में दूसरा है दिगास तब यहशबात ढर गया और यहवा की कोज में लग गया और पूरे यहुदा में उपवास का प्रचार करवाया आमेन वचन चार को भी पढ़ेंगे अध्ध है यहुदी यहवा से सहायता मागने के लिए खटे हुए वरन वे यहुदा के सब नहरों से यहवा से बेट करने को आये आमेन यहां पर हम पढ़ता है जैसे उन्होंने ढर गया ता तीन तीन देश के राजा ने उनके व्रोद में आ रहे हैं करके तो तुरंत उन्होंने क्या किया उन्होंने यहवा के कोज में लग गया और पूरे यहुदा में उपवास को प्रचार करवाया तुरंत किया ह जिस तरीका से उनने पूरी यगुदा में उपवास को कहा, तो इंमेडियेटली क्या हुआ, तुरंत ही लोग भी परमेशर को कोच करने में, परमेशर के भीट करने के लिए इकटे हुए थे, सारे देश बर में, ऐसा कैसे हो गया, अच्छानक इनों ने अगर कह दिया है, तो सारे लोग दुरंत ही मान लिया है, कि ऐसा करके हमें सोचना चाहिए, तो कैसे यह बाते हुई करके हमें, दरसा हमें सोचना चाहिए, इसके बाद आप सब जैसे हम जानते हैं, उन्होंने, यहोजबात राजा ने परमेशर के मंदिर में गया, एक प्रातना किया, वचन पां पूरे यहुदिया के लोग आ चुके थे उन सारे लोगों के सामने यहां पर राज्या ने कड़ा हुआ और यह कहने लगा एगवा के बवन्नक के अंदर है हमारे बीत्रों के परमेशर यह हुआ क्या तू स्वर्ग में परमेशर नहीं है और क्या तू जाती जाती के सब राजियों के उपर प्रभूता नहीं करता और क्या तेरे हाथ में ऐसा भला और पराकरम नहीं है कि तेरे सामना खोई नहीं कर सकता है हमारे परमेशर क्या तूने इस देश के निवासियों को अपनी प नहीं दे दिया, तो he was continuously asking some questions, it's not a question, इसे क्या बोलेंगे, हम कुछ, मतलब he is affirming the God's hand upon the country, उन्होंने परमिश्र की हाथ, जो अपनी देश में हैं करके, उस बातों को ये हां कह रहाता, ये सवाल जैसे लग रहा है, लेकिन ये कहना चाता है प्रबो आप ही सर्वशक्तिमान है, आपको हाथ हमारे देश में नहीं है, क्या, आप नहीं यहां के जो रहने वालों को निकाल कर, ये देश को अपना दोस्त इब्रहाम को नहीं दिया, क्या अब्रहाम का वंस को नहीं दिया, क्या करके, इन्होंने ऐसे खहते हुए आया है और वच्चन 12 और 13 में हम पड़ता है हे हमारे परमेश्वर क्या तू उसका न्या ना करेगा यह जो बड़ी भीड हम पर चड़ाई कर रही है उसके सामने हमारा तो बस नहीं चलता और हमें कुछ सुचता नहीं कि क्या करना चाहिए परंतु हमारी आंके त तेरी आउर लगी है करके वो कहते हैं और तेरा वच्चन में कहते हैं तब यहुदी अपने अपने भालबच्चों, स्तिरियों और पुत्रों समेत यहवा के समुक खड़े रहें यहां पर सिर्फ राज्जा नहीं वरन सारे यहुदा के स्तिरी क्या है मरत क्या है या यहुदा ने यहुदा से प्रातना कर रहाता तो इस तरीका से उन्हा ने प्रातना किया तो क्या हुआ आगे जैसे आप जानते हैं आगे हैं पढ़ते हैं तो यहुदा के एक बविश्य वक्ता ने वहां पर आकर राजा को दृड़ करता है ऐसा बच्चन कहता है सत्रवी ब लड़ाई में तुमें लड़ना ना होगा हे यगुदा और हे इर्शलेम टखरे रहना और खड़े रहकर यहवा की और से अपना बच्छाव देखना मत डरो और तुमारा मन कच्छा न हो कल उनका सामना करने को चलना और यहवा तुमारे साथ रहेगा हललुया तो इस तरीका से यहवा कि नभी ने आकर सारे यगुदा और एर्शलेम वासियों से कहते हैं तो तुरंत क्या हुआ तो इन बातों को यहशबात और सारे लोग ने उन्हें विश्वास किया तो अगले दिन क्या किया सबेरे उठकर उन्होंने अपने लोगों से यहशबात रा जो कि पवित्रता से सो बहाय मानोकर हत्यार बंदों के आगे आगे चलते हुए यहवा के घीत गाएं और ये कहते हुए उसकी स्तूती करें। यहां पर उन्होंने ऐसा कोई प्रातना नहीं किया या ऐसा कुछ गीत नहीं किया जो रोरो के हमारे व्रोध या बच्छाव करके लेकिन इन्होंने ये गीत गाने के लिए बेजा कि यहवा का धन्यवाद करो क्योंकि उसकी करुणा सदा की है। उसरे को मार डाला और वहां पर कोई नहीं बचा तब इन्होंने यहवाद राजा को मालुम हुआ इन्होंने वहां पर जाकर यहवा परमेश्र की धन्यवाद करता है। वह कौन सी जगा पर? चब्वीस वच्चनिस्तरली का है। चवते दिन वे भरा का नामक तराई में खटे हुए और वहां यहवा का धन्यवाद किया। इस कारण उस तान का नाम भरा का की तराई पड़ा जो आज तक है। यह भरा का की तराई भी बोलता है। यगश्यबाद की तराई भी बोलता है। तो यगश्यबाद भरा का मतलब की है बलसिंग, एक आश्वीर बाद है। वह तराई का नाम हो गया था तब से लेकर। तो यहां पर हम देखते हैं तुरंट तुरंट मतलब इतनी जल्दी में हर बाते हो रही थी। तो पहला दिन उनको मालम हुआ तो दूसरा दिन उन्होंने उटकर अपना कोयर को आगे खड़ा गया। तो उसी दिन उनको क्या हो गया। उनको विजहिता मिल गया। ना शुती करें जिरूर हमें भी विजहिता मिलेगा हां प्यारों जरूर मिलेकर आप और हम सुती करेंगे तो लेकिन उससे पहले यहकोष्यभाद के जीवन में क्या क्या हुआ उन्होंने क्या क्या किया उन्होंने किस थरीका से यहुआ को उस गीत को गाया यहुआ का धन्यवाद करो क्योंकि उसकी करुणा सदाकी है करके उन्होंने किस मन से मतलब कैसे एक मेंटालिटी से उन्होंने ये गीत गाया करके हम आज देखना चाहते हैं हाललूया हाललूया आप और हम हमेशा कुछ चीज़ों को गलत समझ लेता हैं बस यह बीश्वी अध्याय को पढ़ते हैं और हम अपना मनबावनी जीवन जीते हैं उसके बाद जलसे कुछ परिशानी आप पढ़ती है तुरंत परमेशे के उपसिती में आते हैं पिर फिर गीत गाते हैं गीत गाने के उपसिते हैं और खैसे हम परमेशे को धन्यवाद करते हैं वही बड़ी बात होती है हलललुया अवसर हमारे कई बातों के लिए कई प्रातनाओं के लिए विंती के लिए हमारी उत्तर नहीं मिलती है तुरंट हम क्या कहते हैं निराश हो जाते हैं तुरंट हम दुखित हो जाते हैं तुरंत हम प्रमेशिर के क्या हमें इतना दिन से प्रात ना कर रहा हूं, कुछ नहीं हो रहा करके, ऐसे कुछ गारी हमारे मन में आ जाती है, लेकिन प्यारो हमें क्या करना चाहिए, किस तरीका से हमें प्रमेशिर के सामने आकर, प्रमेशिर को सूती करना चाहिए करके, हमें दरसा इन बातों को आज हम देखना चाते हैं, ताकि आपके और मेरे जिवन में ऐसे विजेता को हम प्राप्त करने पाएं, हललुया, हललुया, प्रभौ आपको आशिशित करें, जिसे यहां पर यह शबात ने, उन्होंने जिसे ब्रोधी आ रहें करके मालूम हुआ तो उन्ह प्रमेशन का नभी भी तुरंट बात किया, जिरुयाल करके वहां पर एक नभी आता है, वो भी आकर तुरंट उनसे भातें करते हैं, यरुयाल, यरुयाल, सोलवी वच्छन में लिका है, यरुयाल नामक प्रमेशन का दास आकर नभी आकर उनसे बताता है आपको क्या करना चाले करके तो प्रमेश्ः केता है यहां से तोर्मेश्वद मेरा है करके फ्रमेश्व कहते हैं यहां पर इन सारी राजा लड़ा यह लिए नहीं किया हाललुया कितनी आग्बत में बसे बात के खाय हागा तो रहा है में इस आज हम थोड़ा सा ध्यान देंगे, आमें, क्या आप तेयार है, आप ध्यान से, आप विश्वास के मन से, आप वच्छन को सुनिए, अपने बाइबल को पलटे रखिए, अपने खलम और धायरी को लेके रखिएगा, आज हम देखेंगे कैसे ये बातें इतनी जल्दी में और परमेश्वर की खुद आकर क्यों लड़ाई किया, यगश्यबात के बदले में इन बातों को हम देखना चाहते हैं, आमें, आएए, सत्र वेध्याई का और पलटे, ये सारी बातें हुआ है, बीश्वी अध्याई में, अगर हम सत्र वेध्याई का और पलटे, कुछ साल बा परमेश्य ने उन से कैसे बात जीत की करके हम देखना चाहते हैं, सत्र वेध्याई में हम देखते हैं, उसका तीसरा वच्छन को हम पढ़ेंगे, वच्छन तीन को, ये होवा यगश्यबात के संग रहा, पहली बात, ये होवा यगश्यबात के संग रहा, आमें, हलललुया, आप और हम जानते हैं अगर पुराना निये में देखते हैं परमेश जोसफ यगशु के साथ रहते थे यगशु के साथ ता परमेश जगान जगा वो जाता था वहाँ वहाँ परमेश उनके साथ ता करके और हनुक के साथ परमेश चलते चलते थे आदम के साथ प्रभू बाते कर रहेते हैं इब्रहा के साथ प्रमेशर बातें कर रहेते हैं यिसखाक याकूप कई लोगों को हम देखते हुए आ रहे हैं यहां पर यह शबात राजा के साथ यहोवा रहा आमिन यहोवा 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 के संग रहा करके वच्छन कहते हैं इसका खारण क्या है यहोवा प ने यहुआ प्रमेशर एकश्रबात के संग रहेने का मुख्यकारण बना पहली बात जो है उसी वच्छन तीन के आगे पड़ेंगे क्योंकि उसने अपने मूल पुरुष दावुद की प्राचिन चाल का अनुसरन किया पहली बात क्या किया यकश्रबात राज़ा ने धावुद जिस तरीका से गवा के लिए बहुत ही पसंदित रहा उसी थरीका से इनोंने फालो किया और दूसरी बात क्या है दूसरी बात उसी वच्छन में लिखे हैं, अपने पिता के परमेशर को खोज में लगे रगा, यह कुछ बात दूसरा बात क्या किया है, अपने पिता के वच्छन चार में, अपने पिता के परमेशर के खोज में लगा रहता था, आमें, क्या किया करता था, अपने पिता परम प्रमेशर के खोज में लगा रहता था, he is continually with God, वो हमेशा हर दम, जैसे दावुद केता है, मैं साथ बार प्रातना करता हूं, प्रभु मेरा प्राण तुझको ही डूंडते रहते हैं करके, इसी तरह यहां पर यह शबत राजा ने क्या करता था, हमेशा प्रभु को ही कोजी म रहता था, यही वच्छन में लिका है, और तीसरी बात क्या है, उन्होंने क्या किया, यहवा की आग्याओं पर चलता था, वाव, हाललुया, कहीं बार हम क्या करते हैं, हम कहते हैं, प्रभु I love you, Lord, I love you, Lord, I love you करके, लेकिन हम क्या, यहवा की वच्छन को पालन करते हैं क्य और अपने जो बुराई जो भी चाल है, उसे ही छोड़ कर, जो प्रमेश्र की प्रसन की बातें पर चलते हैं क्या, इस सारी बातों को हमें करना बहुती अवश्यक्ता है, पहली बात जैसे हमने देखा, उन्होंने अपना मूल पुरुष दावुद की प्राचिन चाल का अन उन्होंने कैसा रहा करके, उन्होंने इतनी सारे देवतां को बना कर रखाता, उनकी स्थान को बना कर रखाता, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक शबात राजा आकर उन्होंने देवतां की पीछे ना रगा, वरन उन्होंने क्या किया, पिता के परमेश्र के, अपने पिता क पर चलता रगा, इसी लिए यगवा परमेशर, यगश्यबात के संग रगा आमें हललुया, तो तीन बातों को हम देखते थे पहला पाइंट है यगवा यगश्यबात के संग रहते थे, क्यूंकि उसका कारण, उसका सब पाइंट जो है उसमें थीन बातों को हमने देखा पहली बात अपने प्राचिन मूल पुरिष दावुत का प्राचिन चाल का अनुसरन किया और भाल देवदां को नगी कोजा और दूसरा बात अपने पिता के परमेशर की कोज में लगा रगा और तीसरी बात उसकी आग्याओं पर चलता रगा आमें तो यही पहला पॉइंट है तो यहोवा यहाशबात के संग रहा आमें बीश्वी अध्याय में आपके आप और मुझे वहां पर बराका में खड़े होकर यहोवा का धन्यवाद हो उसकी करणा सदा के लिए है करके हमें घीत गाने से पहले आपको और मुझे को क्या करना चाहिए यहोवा परमिश आपके और मेरे संग होना बहुत ही अवश्य है इसके लिए आपको और मुझे क्या करना चाहिए इन तीन बातों को हमें follow करना चाहिए यहावा की कोजी करना चाहिए भाल देवदाँ को चोड़ना चाहिए और दिसरा एगवा की आग्याओं पर हमें चलना चाहिए अर्वचनचे में हम पढ़येंगे यहावा के मार्ग पर चलते चलते उसका मन मगन हो गया हललूया हललुया क्या हो गया, उनका मन? यहोवा के, दुब़ारा पणेंगे यहोवा के मार्ग पर चलते, चलते उसका मन, यहश्य बात का मन महन हो गया फिर उसने यहुदास यहँचे स्ताण-अशोरा नामक मूरतों दूर खर दी अगर इनके यहुआ के पीछे पीछे चल चल के इनका मन क्या हो गया? महन हो गया हललुया कई ऐसे कुछ ऐसे विश्वासी लोगों से हम मिलते हैं जुन्होंने 10 साल से 15-20 साल से उन्होंने प्रभु की विश्वासी बनकर चच्च जाने वाले बाइबल पढ़ने वाले होते हैं लेकिन वो खईम बार उनसे बात करने से बहुत दुखित होता है क्यों दुखित होता है? वो कहते हैं क्या हो अब मेरे लिए? मैंने 20 साल से ऐसा ही रहकर आया कुछ नहीं कोई फाइदा नहीं प्यारों हमारी जो फीलिंग्स जो भी है यहोग के पीछे चलने वाले क्या होना चाहिए चलते चलते हमारा मन महन होना बहुत ही अवश्यक्ता है क्या है, हमारा मन महन होना चाहिए, दुक से नहीं, वरन महन महन ओकर आपको और मुझको यहोआ को पीचा करना चाहिए, जिस तान में जब एक बार ऐसाता चेलों ने यिसवमसी के पीचे हो लिए थे, तब उन्हों ने एक बार पत्रस ने आकर एशुमसी से पूछा, हम आपको पीछे कर रहे हैं थे, we are following you, हमें क्या मिलेगा, he was openly asking, वो कुले रूप से पूछ रहा है, हमें क्या मिलेगा करके, लेकिन वही पत्रस, भाद में उन्होंने कहा, मुझे जब उनकी मृत्यू के समय, उन्होंने कहा, मैं अपने master, मेरी स्वामी के योगे नहीं, इसलिए मुझे कैसा अपने मारना है, क्रूस पे उल्ठा मारिये करके, हललुया, कितना उनका अनुब बदल गया है, हललुया, प्यारो आपको और मुझे, ऐसे इक अनुब वोना चाहिए, हम यहुआ परमेशर को पीछा करते हैं, इसका मतलब आपको और महन ओकर यहुआ परमेशर को हमें पीछा करना चाहिए, we need to follow Christ with all the happiness and the joy in our heart and in our life, आमें, हललुया, हमें दुखी से कभी नहीं होना चाहिए, क्या, दुख से नहीं, महन ओकर, आमें, महन ओकर अगर हम करेंगे, जरूर आप और हम उस बरका की तराई में, यगश्यबाद की त कराई में खड़े हो जाएंगे और यहुआ परमेशर के लिए मेरे लिए जरूर लड़ेंगे, युद्ध करेंगे, अगर कितने भी बड़े राजा क्यों ना आए, कितने जादे राजा क्यों ना आए, यहुआ परमेशर के लिए मेरे लिए लड़ेंगे, हलललुया, यहवा आपके लिए और मेरे लिए लड़ाएंगे आमेन दूसरा बात हम यहवा के मार्ग पर चलते हैं तो हमें कैसे चलना चाहिए मघन ओकर मघन ओकर चलना चाहिए पहली बात क्या देखे थे यहवा एगश्यबाद के संग रहा परमेशर हमेश हमारे संग है वो वाइदा कितने वाइदा हमें किया है दुनिया कि चोर तक मैं तेरे साथ हूँ इसराइल का परमेशर उंदता नहीं ना सोता है हललुया कितने वाइदा हमें प्रभू ने आपके मेरे लिए दिये हैं तो हमारे लिए एक आशा, एक विश्वास होना चाहिए, यहोवा परमेशर मेरे संग है, और दूसरा, हमें यहोवा परमेशर के मार्ग पर हमें चलते चलते हमें माघन होना बहुती अवश्यकता है, और तीसरी बात क्या है तीसरी बात उसी वच्चन छे अध्याई का लिखा है आगे फिर उसने यहुदा से उंचे स्थान और असोरा नामक मूरते धूर खड़ दी अगर आप और हम यहवा के पीछ चलने वाले हैं तो हमें क्या करना चाहिए जो बीते हुए जीवन में जो जो चूड़ना चाहिए क्या चाहिए जोड़ना चाहिए आमें अपने पड़ोसी से कहिए आमें क्या करना चाहिए उन सारी चीज़ों को बीते हुए चीज़ उनको चूड़ना चाहिए आमें पावलोस बहुत ही अच्छा कहता है हलललूया जो बीत गई वो सारी पुराने अगर यहवा उनके साथ है तो इनको क्या करना चाहिता है सारे मुरतों को सारे जो स्थान उन्चे स्थान और असोरा नामक मुरतों को उन्होंने क्या कर दिया धूर कर दिया यगुदा से धूर कर दिया अपने गर से नहीं पूरे यगुदा से धूर कर दिया हमें अपने बीत प्रमेश्र की प्रसंद नहीं है, अमारे भीते हुए जीवन में, उन सारी चीज़ों को हमें लेते हुए परमेश्र को फालो नहीं कर सकते हैं, सब चीज़ को छोड़ना चाहिए हैं, लेस लकेज, मोर कमफर्ट, खमी लेकेज होना, बस अभी की जो सारे पुराने बातों को हमें चोड़ कर, हम नई होकर मसी में, एक नई जीवन की जीना हमारे लिए अवश्यक्ता है, तो आप खेते हैं मैं यहवा को फाला करता हैं, यहवा की वच्चन को, यहवा की आज्याओं को उपर में चलता हूँ, यहवा की मार्ग पर चलता हूँ, तो क्या दूसरी लोग इसे समझ पाते हैं? या अभी भी वैसे ही जो इसे आप पहले रहते थे एश्यमसी को जाने से पहले अपना जीवन था वैसे ही आप अभी भी रह रहे हैं लेकिन आप खेहता है मैं मैं सुई को जानता हूँ जानती हूँ करके तो इसे क्या फाइदा है कुछ या इसे क्या कुछ समझ में आएंगे आपके और मेरे जीवन में कोई भी बदलावटे नहीं है वैसे कि वैसे ही है जैसे हम पहले थे गुर्षे वाले या नफरत वाले या जो भी है वैसे ही अभी भी है तो क्या अंतर है लेकि हमें क्या करना चाहिए उन चीजों को छूड़ना चाहिए उन चीजों को हमें जोड़ना चाहिए हललुया रोमियों में इसलिए अच्छो से कहता है अंतकार की कारी को हमें जोड़ कर रोशनी की हत्यार को हमें पहनना चाहिए येश्यु मसी को हमें पहनना चाहिए रोशनी की हत्यार को तो पहन लो करके हम रोमियों के अध्याय में पढ़ता है तो अंतकार की कारी को हमें छोड़ना बहुत अवश्यक्ता है ये भी चाहिए ये भी चाहिए नई चल पाएंगे इसलिए परमेशर एरेमिय नभी से कहते थे अगर वो परमेशर है तो उसकी पीजी चलो अगर येहवा परमेशर है तो येहवा की पीजी सलो येलिया नभी से भी प्रभू ने कहा येलिया नभी लोगों से कहते थे तुम लोग दो बातों के बीच में क्यों चलते रहते हो नहीं चल सकता है हललुया हललुया प्यारों, हमें पुराने बातों को चोड़ना चाहिए, पुराने बीते हुवे चीसों को, बीते हुवे संभव को, बीते हुवे पुराने कल की जो भी हमारा जीवन में था, उन सारी बातों को भूल कर, चोड़ कर हमें आगे किया और हमें चलना बहुती अवश्यकता है, Amen, Praise God Hallelujah, और चोड़ी बात क्या है, चोड़ी बात, बहुती अच्छी बात है, तो अब जानते हैं क्या, जो हम missionary work कहते हैं, यह सिरफ नया नियम का कार्य है करके, ऐसा नहीं है, पुराना नियम का वहां से ही यह कार्य होती हुई आ रही है, missionary work, यह राजा यगश्य बात, खुद missionary क का काम किया है, हमें, क्या काम है, missionary का काम, जगह जगह में जाकर, राज्य राज्य में जाकर, लोगों को यहोवा की वच्छन को सिखाना, यहोवा की वच्छन को बताना, यहोवा की विवस्ता को सिखाना, यही काम कोन किया, एक नभी नहीं, एक याजक नहीं, वरन कुद य यगोश्यबत राजा ने किया है, हाललूया, हाललूया, ऐसे राजाओं के लिए परमेश्र के लाखों लग धन्यवादो, आमें, हमारे देशों में ये ऐसे गी एक बिधारी होने पाएं, राजा लोक, हमारे नेतों लोक, जगह जगह में जाकर, यगोश्र की नाम को उंचा क करने पाएं, और यहोँ परमेश्र की वच्छन को लोगों तक पहुंचने पाएं, ऐसे करें हमारे देशे में होने पाएं, हमारे विश्वे में होने पाएं, हाललूया, इसके लिए आप रात्ना करेंगा, आए हम पढ़ेंगे, उसी अध्याए वच्छन, साथ वी वच्छ जकरिया, नतनेल और मिखायक नामक अपने हाकिमों को यहुदा के नहरों में सिक्षा देने को भेज दिया अपने किसको बेजा उन्होंने कोई याजग यहां पर दिख रहे नहीं, कौन दिख रहे हैं, यह सारे अपने हाकिम, यह सारे कौन ता? यगश्यवात राजा की हाक इन लोगों को यहाशुबात राजा ने किया किया यहुदा के हार नघरों में बेजा कि ताकि बेजाकर लोगों को शिक्षा दे दें करके और आटव है च resting में उनके साथ शमायां नान्थनियां जभधात असेल और कई लोगों को लेवियों को लेवी और उनके संग यलिशामा और यहोराम नामक याजक को पहले अपने हाखिम उसके बाद लेवी और उसके बाद याजक इन तीन तरीके की लोगों को राजा ने बेज़ा वच्छ नो में लिखा है अधर उन्होंने यहोवा की विवस्ता की पुस्तक अपने साथ लिये हुए यहुदा में सिक्षा दी वरन वे यहुदा के सब नहरों में प्रजा को सिकाते हुए घूमे प्रेस गाड हाललूया हाललूया मैं आशा करती हूँ ऐसे एक बात अमारे देश में होना चाहिए आमेन हाललूया आप सोच रहे हैं यह तो पहले से हम लाग डौन में बेटे हुए घर के अंदर बेटे हुए यह कैसा होगा करके लेकिन परमिशक लाग लाग धन्यवाद हो यह सारे टेक्नोलजी के लिए हम हर एक नगर नगर हर एक गाउं गाउं हर एक गली गली तक हर एक घर गर तक हम पहुंच सकता है आमेन यह हुआ कि इसी वच्चन की सिक्षा को हमें देना चाहिए यह राजा ने अपने हाकिम को अपने लेवी को अपनी याजग को इसी उनके लिए मदद कर जाकर अपने लोगों की देख कर आओ या उनकी परिशाणी है नहीं उन्होंने किस लिए बेजा उन्होंने बेजा ताकि वेवस्तागी इस वच्छन को उन्हें सिक्खा सकें आमेन उन्होंने क्या लिया चनो मैं बहुत सुंदर तरीका से लिखा है उन्होंने क्या किया ये तीनों हाकिम लेवी और याजग तीनों ने तीन तरीका की लोगों ने यहोवा की विवस्ता की पुस्तक अपने साथ लिए हुवे यहुदा में सिक्षा दी वरन वे यहुदा के सब नहरों में प्रजा के नहरों में प्रजा को सिकाते हु भी घुमे ते, आमिन हलोल। यह प्यारे लोगों क्या आप यह से, यह गुश्यबाद के राजिय में विखा वे जा सिरवरत विखा है, है आप सुचर रहे हैं विख़ा हुए है। क्यूंकि पता है क्यूं अगर आप परमेशर और उसके राजी को कोज करेंगे पहले तो वो सारे चीसे हमारे लिए दिया जाएगा हाललूया मतिछे द्याय में ये शुमसी कहता है तो आपको और मुझको पहले परमेशर की और उसके राजी को कोज करना चाहिए परमेशर सत्य को कोज करना चाहिए परमेशर की वच्छन की कोजी में हमें और आपको होना चाहिए तब हमारे जो भी अवशिक्ता है वे सारे हमारे लिए दिया जाएगा हाललूया आपको और मुझको पहले परमेशर की मार्ग पर चलना चाहिए हरी हरी छराय में हमें चलना चाहिए उसकुदाई जल के चरने के पास वह मैं भैटना चाहिए परमीश्विर की हरी एक शब्द उनके मुप से निकलती है उस शब्दों को हमें सुनना चाहिए तब करुना और भलाई अमारी पीछा करेगी हललूया, हललूया प्रमेशर के नाम की महिमा हो प्रमेशर के नाम की महिमा हो तो प्रतम स्थान प्रमेशर उसकी वच्छन को हमें होना चाहिए यह बात को यगशबात राज्जा ने बहुत अच्छी तरह समझ रखाता He knows it very well इसलिए उन्होंने क्या किया अपने हाकिम को आगिया दिया अपने लेवियों को आगिया दिया अपने याज़ों को आगिया दिया प्रमेशर की विवस्ता की पुस्तक को ले जाओ किती लोग आज हम जब चर्च जाते हैं अभी तो लॉक्ड़न है जब चर्च जाते हैं किते लोग हम अपने भाइबल को उटाते हुए आते हैं जब एक आरादा खथम होती है उसके बाद आप देखेगा कम से कम दो तीन भाइबल तो आपको मिलेगा किसी किसी का क्या करने के लिए ओ गिया अब पास्टर आप पढ़ना अमारा बाइबल में लेके इसे लोग छोड़ कर चले जाता है लेकिन एक राजा ने यहां तक उन्होंने इतना एक अच्छा राजा था He has everything, He had everything उनके पास हर चीज़ें थे फिर भी उन्होंने यहा परमेश की विवस्ता को सिखाने के लिए It's not just preaching, but teaching the word of God परमेश की वच्चन को सिखाने के लिए बेजा है आज कितना हमारे लिए लोग है, सिखाने वाले जहां आशिरवाद को बोलते हैं, जहां बविशी दवानी करते हैं जहां कुछ अच्छरिय करम होती है, वहां हम दाउडते हैं लोग भी ऐसे ही सबा चलाते हैं लेकिन कब हम एक teaching सबा में कब है गए, last time कब ऐसा हुआ, परमेश की वच्चन को सिखाने के खारी कब हुआ है अगर चर्च में बैबिल सड़ी होती है, हम कितने लोग जाते हैं उसमें प्यारों, आज हमें निरने लेना चागिए, अगर एक राज्जा के लिए अवश्यक्ता था है तो आपका और मुझको कितना जादा चागिए उन्होंने हर नगरों में, यह गुता कि हर नगर में बेजा उन लोगों को वे घुमते थे, परमिश्र की बाइबल उटा कर हर नगरों में घुम रहे थे, कौन? हाकिम, लेवी, याजक हललुया, परमिश्र की नाम की महिमा हो, जिसने हमें इस बात के लिए चुन लिया था एक याजक के रूप में, पत्रस की पहला पत्री में हम पढ़ते हैं, आप और हम एक याजक, परमिश्र के चुने हुए लोग, अब भी हमें सिखाने के लिए नहीं, हमें ऐसा होना चाहिए, अवरों को परमिश्र की वच्चन को सिखाने वाले होना चाहिए, इसके पहले हम पहले थैयार होना चाहिए किते लोगं के अंदर वो दैरी है या थैयारी है हमारे अंदर औरों को सिखाने के लिए प्रमेश्र की वच्छन को इतना ही नहीं यहां पर हाकिम लेवी यहां जो को हम देखते हैं राजा बेशते हैं लेकिन फलट यह उननीस अध्याई उसी का दूसरा इदिगास उननीस अध्याई का बच्छन चार को हम पढ़ेंगे यहां पर क्या होता है करके यहोशबाद एरुश्लेम में रहता था और उसने बेर्शबाद से लेकर एप्रेम के पहाडी देश तक अपनी प्रजा में फिर दौरा करके उनको उनके बीत्रों के परमेश्र यहोवा की और फेर दिया हाकिम जा रहे हैं तो ठीक है लेवी जा रहे हैं तो ठीक है याजग जा रहे हैं तो भी ठीक है लेकिन यहां पर एक राज़ाने यहोशबाद एरुश्ले में रहता था उस वक्त उन्होंने क्या क्या बेर्शबाद से लेकर एप्रेम तक पहाडी देश तक उन्होंने क्या क अपने प्रजा में फेर दोर करके उनको उनके बीतरों के परमेशर यहावा की और फेर दिया, हाललूया, ये कैसा हुआ, ऐसे ही बात शामवेल के समय में हुआ था, शामवेल ने हर साल में तीन तीन चार चार मैने एक एक बतलहें में और कैसे सिठी में रहे कर उन्हों कि लोगों को सिखाया इसी लोगों को पर मीशर कि और कौकि यह फेड़ दिया हाललुया हाललुया ऐसे राजा होना था किपटना बहुती एक अननद की बात है, एक नेता होना कितनी सोबा की बात है आपके रुमेरे लिए, प्रात्नाह करेंगे, हमारे भी प्रबै ऐसा करेंगे, हलललुइवा तो यहां पर राजा कुद फेर देर करकर उन्होंने क्या क्या लोगों को परमेशर क्या ओर फेरने के लिए इन्होंने कुद काम किया येश्व मसी अपने चेलों को बेजनी से पेले उन्होंने खुद दाउडाता उन्होंने खुद यहां वहां फिरता रहा सारी लोहों को अपनी परमेश्र की वच्चन को सिखाते हुए अललूया परमेश्र की राज्य को बोलते हुए उन्होंने येश्मसीने खरके दिखाया उसकी बाद उन्होंने कहा आप जाओ दुनिया की चोर तक जाओ और परमेश्र की राज्य को प्रचार करो वच्चन को जो कुछ मैंने तुम्हें सिखा या उन बातों को उन्हें सिखा दो आमेन अललूया तो आपको और मुझको अवरों को बेचने से पहले हामें खूद जाना अवश्य है यहां पर ये गोश्य बात राज्जा यहीं किया हललूया 19 वी अध्याय का वच्चन चार में उनुनी खुद दावड़ा खूद फेरा पूरी एश्यलें में और लोगों को प्रमिश्क और फेरा उन्हें विवश्ता को सिखाया लोगों को विवश्ता को सिखाया आमेन, हललुया प्रमेश्र के आगियाओं पर चलता रहा इसलिए एगवा प्रमेश्र ने एगश्ण बात के संग रहा करके हमने देखे थे दूसरी बात क्या किया उन्होंने यहोवा के मार्ग पर चलते चलते उसका मन मगन हो गया उसका मन मगन हो गया जिसे दावद केता है बजन में हम पड करके एक हलेलूय इसी तरह यहां पर यहां के मार्ग पर चल चल के उनने बहुती Means हो गया उसका मंओंertain हुग गया हाल। अगर अगर आपका मेरा मन बंघन होता है थो हम सही रास्ते पर है और यहां कि मार्ग पर चल कर दुखीद नहीं होना चाहिए और तीसरी बात उन्होंने क्या किया सारे उन्चे स्थान को और मुरतों को असोरा की मुरतों को धूर कर दिया हमारे जीवन की जो भी ऐसे बात हैं उन सारी बातों को हमें क्या करना चाहिए दूर करना चाहिए और चौती बात उन्होंने क्या किया यहवा की बच्चन को व्यवस्ता को फुस्तक को लेते हुए हर नगर में गुम कर लोगों को सिखाया सिखाने के लिए अपने हाकिम को बेजा लेवी को बेजा याजो को बेजा खूद आप भी गया हाललुया राजा भी खुद गया पांचवी बात क्या है वही दूसरा इदिगास अठरवेद्याई चे पत को जब हम देखते हैं जब इस्राइल के राजा यगशबाद तो यहुदा का राजा था इस्राइल का राजा यगशबाद ते आकर कहते थे कि बस इनका जरूती नहीं था उन्होंने क्या किया चलो हम क्या करेंगे और दूसरी राजा से चड़ाई करने के लिए लड़ाई करने के लिए हम निकले करके उन्होंने कहता है तो यहां पर यहको शबाद भी इनको नहीं जानाता लेकिन इन्होंने चले जाता है लेकिन अच्छी बात एक चीज चीज़ करता है चली जाने से पहले वो इसरायल के राज्जा कहता है आ वो पहले से दावुद केता है अगर जब भी उनके लिए कुछ लड़ाए में जाना है तो क्या करता है बर सीधे अपने परबिश्ग के पास करता है और पुछ्ट अच करता है कि आपने जाओ इसे पकड़ पाऊ या जीत पाऊ पहले से परमेशन से पूछता है एदों पहन कर वो जो नभी लोगों का वो चीज पहन कर उन्होंने पूछताच करता है करके मच्छन में पड़ता है ऐसे ही यहां पर एगश्रबाद राजा क्या करता था जब इसरेल के राजा आकर इन्हें पूछता है आव हम युद्ध के लिए जाएंगे तो इन्होंने क्या किया इसराइल के राजा ने कहा आवो हम यहावा का वच्चन को मालम करें उन्ह राजा को भी यह बुला रहें एगश्रबाद यगुदा का राजा है उनके पास इसराइल के राजा आकर उन्हें बुला रहा है चलो हम दोनों जाकर तीसरे एक राजा से हम लड़ाई करें युद्ध करें करके धब यह यगुदा यगश्रबाद राजा ने सिर्फ इन्होंने नहीं कहा चलो हम यहवा की एगवा से पूछताच करें करके इन्होंने क्या क्या उन्हें भी बुला लिया अपने साथ चलो हम मिलकर क्या करें यहवा की वच्चन को मालुम करें इस युद्ध में हम जाएं या नहीं जाएं करके मालुम करें करके जब वो कह रहा था जब उन्होंने के राजा ने नभीयों को जो 400 पुरुस्ते इकटे करके उनसे पूचा इसराइल राजा भी क्या गिया उन्होंने 400 नभी को खटा करके पूचा क्या पूचा क्या हम गिलात के रामोत पर युद करने को चड़ाई करें अध्वा मैं रुखा रहूं उन्होंने उत्तर दिया नभी को इसराइल के राजा इकटा करकर पूचा तो 400 नभी भी क्या कह रहते तुम जाओ जरूर प्रभू आपके हाथ में उन्हें सोंपेंगे 400 नभी कह रहे हैं कितनी नभी कह रहे हैं 400 नभी प्यारों अगर आप और हम येगवा की बच्छन के पर चलने चलते चलते हैं महन होते क्यों न हो अगर आप और हम दूसरे सारे उन देवताओं को दूर कर दिया है तो अगर आप और हम यहवा की बच्छन कावरों को सिखाने वाले है तो आप और हमको अच्छी तरह परमेश्य की बच्छन मालम है और जो बोलने वाला नभी है या जूटे है ये भी पता होगा चार सो नभी को इस्राइल के राजा ने कड़ा करकर उन्हों ने उनसे कहा कि हम जा सकता हैं करके लेकिन यहाशबात राजा ने क्या कहा पता है आगे पढ़ेंगे आए वचन छे को परंतु यहाशबात ने पूछा, क्या यहां यहोवा का और कोई नभी नहीं है, जिससे हम पूछ लें, वा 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 वा, प्रेस गार्ड फर सच ग्रेड किंग, इन्हों ने क्या किया, तुरंत इनको मालम हो गया, यह सारे जूटे हैं, यह सारे जूटे हैं करके, चार सो लोग बोल रहे हैं, आप जा सकते हो, प्रभू आपको आशित करेंगे, प्रभू आपको उंचा करेंगे, आपकी गर को आशित करेंगे, आपको यह बात करेंगे, वो बात करेंगे, करके, सारे पूरे ऐसे आशिरवाद की बातें बोलते रहें, बोलते रहें, लेकिन एक उश्रबात राजा ने क्या किया उन्हें मालुम हो किया ये सारे सही नहीं है ये क्या कहते थे क्या यहां यहवा का और खोई नभी नहीं है जिससे हम पूछे हाललूया हाललूया प्रमेश्य की प्रिये लोगों जब भी कोई भी वचन आपके पास आती है अगर आपको सुनने के लिए वह अच्छा भी क्यों न हो लेकिन आपको और मुझको उसे जांचना बहुत यह वश्यक्ता है विशेश के लिए इस अंतिम समय में रह रहे हम लोग तो चारों और कई ऐसे बवश्य वक्ताने जूटे बवश्य वक्ताने भड़ गया वो मुझको कोलते ही कहते हैं आप आशिश में रहेंगे आप आईसा रहेंगे वैसा रहेंगे आपको बिलकुल सुरक्षित होगा ये होगा वोगा करके आपको और मुझको अगर ह वच्चन में इस्तिर है तो हमें पता चलेगा कौन परमिश के सच्छे नभी है या नहीं है जूटे हैं करके हमें पता चलेगा तो यहां पर जैसे एगश्यबात ने पूछा तो तुरंत साथ वच्चन में इस्रेल के राजा ने एगश्यबात से कहा हाँ एक पुरुश और है जिसके द्वारा हम यहवा से पूछ सकते हैं परन्तो मैं वुश से ग्रिना करता हूँ क्योंकि वह मेरे विश्य कभी कल्यान की नहीं सदाहानी की ही नबूवत करता है वह यिमला का पुत्र मिखाया है यहाँ पर इस्राइल के राजा यगाश बात से क्या कहा वो कहता है हाँ ये एक और तो है मिखायाक जो है लेकिन वो हमेशा मेरे बारे में क्या कहता है कल्यान की बाती नहीं करता बुराई बोलता है प्यारों अगर कोई बुराई बोल रहे हैं इसलिए हमें उनकी नफरत नहीं करना चाहिए वरन हमें जांचना चाहिए अपने जीवन को हमें जांच कर हम परमिश्र की वच्चन के अधार पर हम कैसा है करके हमें अपने आपको हमें जांच कर हमें उस रास्ते को चोड़ कर प्रमिश्र की अच्छी रास्ते पर चलने के लिए हमें कोशिश करना चाहिए इसराइल की राजय के बार में और एक बार हम देखेंगे उन्होंने क्यों जूटे बविश्यक्ताओं को सेलेक्ट किया जो जो लोग आपके अच्छा-च्छा आपका प्रस्वन की बात हैं आपक प्रस्वनों को चुन लिया है लेकिन यहां पर यगश्रबाद एक अच्छा राजाता यगश्रबाद परमेश्र की बच्छन को वो सिखाने वाला और सिखता भी था और बच्छन के अधार पर चलने वाला वक्तिता परमेश्र की बच्छन को बुने पालन करता था इसलिए उनको मालूम हो गया यहाँ और कोई यहवा का नभी नहीं है तब उन्होंने बोला तो मिगाया है तो तुरंत यहां पर एगुषबात केहता है उनसे हम पूछेंगे करके एगुषबात ने कहा राजा उन्हें बुलाएं करके तब इस्रायल के राजा ने एक हाकिम को बला कर कहा इमला के पुत्र मिगाया को पूर्ती से ले आओ इस्रायल का राजा और येगुदा का राजा येकर शबाद अपने अपने राज उस्तर पहने हुए वहां पर रहते थे करके तो प्यारों, वो आकर बिल्कुल सही कहता है आपको जाना है नहीं जाना है करके उस सारे बातों को आगे आप पड़ सकते हैं पूरे अध्याई में लेकिन मेरे कहने का यहां पर यह है हमें मालम होना चाहिए कौन यहोव का नभी है, कौन दूसरा है हललूया हललूया, आपको मालम होगा कैसे, आप यह नहीं करना हमें तो नहीं पता है करके नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि वो भी वच्चन बोल रहा है, हाँ वो भी वच्चन बोलेंगे शैतान भी वच्चन बोलेगा अगर आप और हम परमेश्य की बच्चन में धृड़ है तो हम कहेंगे ये भी लिका है जिस तरीका से एश्य मसी ने कहा मनुश केवल रोटी सेने की बरन हर एक शब्द जो अबाग के मुझ से निकलती गया है उससे जीवित रहेगा करके ये भी लिका है करके आप और हम कहेंगे आमेन हाललूया सिर्फ एगो परमेश्य को दंडवत करो करके ये भी लिका है हाललूया हाललूया परमेश्य की नाम की महिमा हो परमेश्य की नाम की महिमा हो आमेन तो यहां पर इन्होंने वरिजिनल और डूपलिकेट को आइडेंटिफई किया पैचान लिया क्या है वरिजिनल क्या है डूपलिकेट क्या है करके उन्होंने पैचान लिया और साथवी बात, साथवी बात क्या है? आये पढ़ेंगे दूसरा इदिगास, उन्नीसवी अध्याई का पांच चोर्चे और साथ पत को हम पढ़ेंगे. फिर उसने यगुदा के एक-एक गड़ वाले नगर में न्याई टखराया. यगश्यबात राजा ने क्या किया? न्याई को टखराया और उसने न्याईयों से कहा सोचो की क्या करते हो? जब इनुने जजजस को वहां-वहां टखराया अपने जजजस से न्याईयों से राजा केहा, क्या कका? सोचो की तु क्या करते हो? क्योंकि तुम जो न्याई करोगे, वा मनश्ये के लिए नहीं, यहवा के लिए करोगे और वा न्याई करते समये, तुमारा साथ रगेगा. प्रमेशिर के प्रती यगशाबात का कितना जलन है है न? हललुया वो कहता है न्याई उनको टकराकर उन्होंने कहा देखो जब तुम क्या करते हैं करके सोचो क्योंकि जब तुम न्याई करोगे वह मनिश्य के लिए नेगी वरन किस के लिए न्याई करते हो यहोवा के लिए करते हो जब समय तुम न्याई करेगा उस समय कोण आपके साथ है यहोवा प्रमेशर आपके साथ है करके उन्होंने सपस्टु रूप से यहोशबात राज्जा ने अपने जजजस से कहा सिरफ न्याई को टखरना बड़ी बात नहीं लेकिन उनको सिखाना उनको यहोवा के बारे में एक ढर बायस से न्याई करने के लिए सिखाना यही एगशबात ने किया एगशबात राज्जा ने किया हललुया जैसे पवलुस कोलोसियों की पत्री तीस राध्याई उसकी थेईश पत्मे कहता है आयो से पढ़ेंगे कोलोसियों की पत्री थीस राध्याई थेईश वी आयत यहाँ पर पॉलुस केते हैं जो कुछ तुम करते हो धन मन इसे करो ये समझ गर की मनिश्यों के विए नहीं प्रन्तु प्रभु के विए करते हो किसके विए करते हो प्रभु के विए करते हो आमेन, हाललुए इस, us as Christians we need to practice in our life एक मसी होने के नाते, परमेश्र को हम जानते हैं इसलिए, परमेश्र की वच्छन पर हम चलने वाले, follower of Christ, येश्व मसी को हम पीछा करने वाले हमें, ये आउसर होना चाहिए, ये बात को हमें practice करना चाहिए, जो कुछ हम करते हैं, it's not for man, मनिश्यों के लिए नहीं, बरन परमेश्र के लिए करते हैं, अगर आप एक business करते क्यों न हो, या आप एक company में कार्य करते क्यों न हो, या एक company की आप एक बड़े post में क्यों न हो, या चोटे post में क्यों न हो, जो भी आप करते हैं, अगर आप पोचा भी करते हैं या आप किसी को एक फाइल ले जाने वाले काम करते हैं या एक आप कंपणी में एक निरने वाले CEO की पोस्ट में रहते हैं हर काम अपने मनुश के लिए नखी करना चाहिए अगर वो काम करने से अगर आपका बास या आपका जो भी पार्टनर अगर वो आपसे घृणा करेगा वो आपसे लड़ाई करेगा करके क्यों नहों लेकिन आपको उनको नहीं वरन परमेशिर को प्रसन करना चाहिए आमेन हललुया प्यारों हम मसी जीवन में ये बात आ जाएगी तो मसी जीवन में बहुत बड़ी बेधारी हो जाएगी हललुया हमारे मसी संगतियों में बहुत बड़ी बेधारी हो जाएगी अगर आप और हम जो कुछ करते हैं मनश के लिए नगी करना चाहिए वरन हमें परमेशिर के लिए करना चाहिए जो भी बतें चोटी बातें क्यों ना हो या बड़ी बातें हललुया हमें परमेश्र के लिए किया करना चाहिए अगर अपनी माबाब की भात माने वाले बात क्यों ना हो या आपकी कोई से भी बातें क्यों ना हो whatever it is आपकी पड़ाई, आपकी नाकरी में या आपकी बविश्य की बातों में या आपकी शादी सुविदा की जीवन में हमें मनुष के लिए नहीं वरन परमेशर को कुछ करने के लिए परमेशर के लिए ही हर काम हमें करना चाहिए ये बात यहोशबात ने बहुती अच्छी तरफ फालो किया था इडिस नाट ओनली यही इस टीचिंग बटीचिंग प्रेक्टिसिंग दसें यहोँने उसे सिरफ सिखाया नहीं वरन उन्होने अपनी जीवन में उन्होने करते हुए आया अपनी न्याई को यहां पर राजा कह रहे है बचन छे में जैसे उन्होने कहा सातवी बचन में अब यहोवा का भए तुम में बना रहे हैं वाव हाललूया पहले कहा तुम जो कुछ करतेगो मनिश के लिए नेगी परमेश के लिए किया करो यहोवा के लिए और दूसरा वा कहते थे अब यहोवा का भए तुम पर तुम में बना रहें इस नाट ओनली कभी कभार प्रभु के लिए धरना है डर्भए होना चाहिए आधर्मान होना चाहिए नई लिट इट भी खंचिनिवली वाक इन द फीर अफ द लॉर्ड आमें लिट यू में बी कंचिनिवली वाक इन द फीर अफ द लॉर्ड परमेश के ढर्भए में आप निरंतर सतई भने रहें कुन न्याई को और आगे चौकसी से काम करना क्योंकि हमारा परमेशर यहोवा में कुछ भी खुटिलता नहीं है और ना किसी का पक्ष करता और ना गूस लेता है आमें हललुया यह सिरफ अभी का वो भात नहीं है यह पुराना नियम सही लेकर परमेशर के रहे है अगर तुम न्याई है तो परमेशर के लिए काम करना अगर तुम जो भी काम करते हो वो परमेशिर के लिए करना ना मनुश के लिए और दूसरा परमेशिर के धर भए हमेशा आपके जीवन में वोना और तीसरा जब तुम न्याई का काम करते हो तो आपका क्या होना चाहिए परमेशिर चोकसी से काम करना चाहिए क्योंकि हमारा प वो पक्षबात करता और ना गूस लेता है। प्रेस गाड, प्रेस गाड, हाललुया, हाललुया, वाट केंड अफ प्राक्टिस इस डूईंग, कितने अच्छे एक प्राक्टिस को वो खर रहे थे, यह को शभात राजा ने, एक राजा होने के नाथ कितनी बड़े बड़े लोग आकर उनसे मतलब अपने पैसा देते होंगे अपना टैंक्स से उपर बहुत सारा चीजों को गिफ्ट में तोफा के रूप में देते होंगे लेकिन किसी का उन्होंने पक्षपात नहीं किया होगा बनशा के लिए उन्होंने कारी नहीं किया होगा परमेश के धरबाये से उन्होंने अपने राजपत को चलाया हललूया आप और हम कैसे हैं आजकल की परिवार में या कम्पनीस में अपनी नाकरी की जगापर कैसा हो रहा है अपने अपको हम जानचे हैं आमेन और साथवी बात आये पड़ेंगे यही दोसरा दिगास उनने इसका नोपत को हम पड़ेंगे उसने उनको आग्या दी मतलब उन न्याईं को जिन न्याईं को उन्होंने अपनी नगरों में कड़ा किया उनलोहों से कहा यहोवा का भय मानकर सचाई और निश्कपट मन से ऐसा करना कैसे काम करना सच्चाही और निश्कपट मन से ऐसा करना ऐसा नहीं कोई जबरदस्त है अगर नहीं करेंगे तो मुझे नरक में डाला जाएगा या राजा मुझे धन्ड देंगा ऐसा नहीं है कैसा सच्चाया और निश्कपट मन से ऐसे हमें करना चाहिए यह गटना हुआ है एक बड़े एक वेक्थी था जिसने अपने शू कंपेणी में वो खुद शू भनाता था तो उनकी पास एक चोटा सा लड़का काम में आखर लगा यह बहुत ही मांदारी था यह शू मेकर जो ह जाए जो लेदर वो बार से लेता है उसे कितना दिन तक उसे ऐसे प्रोसेसिंग करना चाहिए वैसे ही वो किया करता था इन बातों को देखता हुआ यह लड़का ने सोचा दूसरी कंपणी में तो तुरंत तुरंत वो सब कुछ करते हैं इतने दिन तक रोकते नहीं यह प् सेल भी कम होता है करके जब वो लड़काने कहा तब वो शू में करने कहा हम जो यह शू में बनाता हूं यह जो पहनेंगे इंसान के लिए नहीं वरन जो मुझे बनाया उस परमेशर के लिए चलते में बनाता हूं हर यह शू को इसलिए उनके लिए जितना समय जरुरत उतना समय में प्रोसेसिंग में रखता हूं करके उन्होंने कहा आमेन, हललूया हललूया, प्यारों हमें ये सोचना बहुत ही अवश्यक्ता है हमें सच्चाई और निश्कपट मंद से हमें ऐसा करना चाहिए चपरदस्त नहीं या राजा ने कहा दिया इसलिए नहीं बरन अपनी सच्चाई और निश्कपट मंद से हमें ऐसा करना पहुती अवश्यक्ता है आमेन, हललूया, येहवा को भय मान कर सच्चाई और निश्कपट मंद से हललूया, प्रमिश्र की नाम की महिमा हो अगर यही आम साथ बातें एगोश्यबात के जीवन में सीका है क्या साथ बातें? दुबारा एक बार मैं दोराना चाती हूँ जल्दी से पहली बात, येहवा एगोश्यबात के साथ रहा, संग रहा दूसरी बाद यहोवा के मार्ग पर चलते-चलते एक शबाद का मन महन हो गया तीसरी बाद उन्होंने उंचे स्थान और असवरा की मूरतों को धूर कर दिया और चौती बाद उन्होंने मिश्टेरी का काम किया मतलब यहवा की विवस्ता को वच्छन को बुस्तग को लेते हुवे नगर नगर में घूम घूम कर लोगों को सिखाया और पांचवी बाद परमेशर की नभीयों को कोज में उन्होंने रगा जितने भी उस समय भी बहुत जूटे वविश्य वक्ता थी लिकिन इन्होंने कोन ह यहवा की नभी करके उन्होंने पैचान लिया और इस चटवी बात जो है उन्होंने न्याईयं को टखरा और उन्हें कहा तुम मनश के लिए नगी वरन परमेशर के लिए कारिये करना है करके और सात्वी बात उन्होंने क्या किया यहवा की भय मान कर सच्चाई और निश्क कपट मन से आपको कार्य करना है करके अपने न्याईंग को सिखाया वो भी ऐसा ही जीवन बिताया हललुया यह साथ बातें 17 वी अध्याई 28 सद्याई 19 वी अध्याई में हुआ है थब 20 वी अध्याई में जब इनके व्रोध में तीन राजाने आये थे लड़ाई के लिए थब राजा ने परमिश्र की बवन में गया जैसे उसने प्रातना की तुरह ही क्या हुआ नभी को परमिश्र ने बेजा और अगले दिन में ही उनको विजयता मिल गया बिना लड़ाई बस इन्होंने सूती करते रहे वह का धन्यबाद करो उसका करणा सदा के लिए है करके उन्होंने सूती करते रहे वहां पर इन्होंने युदु में विजय प्राप्त कर लिया बराका में फिर खड़ा हुआ बराका मतलब अशिरवाद में उन्होंने कड़ा हुआ हालललूया इसलिए जिसने इन्होंने प्रमेशन की विवस्ता को लोगों को सिखा या नगर नगर में जाकर इसलिए जिस वक्त इन्होंने एक उपवास को बोला तो सारे यगुदी के लोग एर्शलेम के वासिने आखर खड़े हो गए यगवा के बवन में स्तिरी मरत बच्चे तक बाल बच्चे तक यह कैसा हुआ यह बहुत ग्रेट एक रिवाइवल है यह क्या है एक बेदारी अगर 17-18-19 वचन में 19 अध्याय में इसने यह सारे काम किया इसलिए बीश्वी आयत में आकर एक बहुत बड़ी बेदारी हुआ है सारे लोगे खटे होकर परमेशर के लिए उपवास में एक मन एक चितों कर परमेशर से प्रात्ना करने के लिए खटे हो गए जब इन लोग ने खटे हुए पूरे देश के लोगे खटे हुए तो परमेशर ने उस दोस्त को जियों को दियों कर दिया उस देश के प्रभू ने एक सफलता को बेजा है हाललूया हाललूया इस बीस विद्याई में पढ़ते हैं जब इनोंने यहां पर जाकर उनकी लूट थी उनकी लूट इतना लूट होगे जब इनकी तीन राजा ने आपस में मर गई वहां उस जगा में जाकर यहुशबात राजा और उनकी लोग जाकर वहां के जीसों को लूट रहेते उनके लूट कतमी नहीं वो पर एतना बटोरते हुए बटोरते हुए तीन दिन बीट गए तब भी वो बटोर नहीं पर एतनी सारे आशिशें उनको मिल गए परमेशर अगर आप और हम इन साथ बातों को फालो करेंगे जरूर आपके और मेरे जीवें में हमारे देश में एक जरूर एक बेदारी आजाएगी हललुया हललुया जरूर आप और हम उस बराका की थराई में खड़े होकर एक वख़वगा जैजय कार करएंगे यह वख़वगा धन्यवात हो उसकी करूना सदाकी है करके लिए इन्होंने यह सारे बातों को किया अगर यह कच्छात में बोलना चाहिए तो थीन बातों को मैं बताना चाहिए सारी बातों को sincere repentance इमानदारी से पक्षता और दूसरा sacrificial commitment एक बलिदान की समर्पित और तीसरी significant action एक मगत्व पूर्ण की कारिये हललुया यह तीन बातें sincere repentance sacrificial commitment significant action इमानदारी से पक्षता पक्षता बलिदान की commitment समर्पन और मगत्व पूर्ण की खारिये यह तीन बातें शार्ट में बोलना है तो यह बातें एक शबत राजा के जीवन में थी इसलिए बेश्विय अध्याय में उन्होंने बराका में कड़ा हुआ अशिरवाद में कड़ा हुआ पूरे देश सिर्फ राजा नहीं पूरे देश हललुया प्यारों इस कोरणा के समय में आप अंदर बेटे हुए हैं आपको मैं उच्सागित देना चाहती हूँ बस आप परमेश्र की वच्छन को आप सिखाए सिखिए और परमेश्र की वच्छन के ऊपर चलने वाले बन जाए परमेश्र और उसके राजी को कोच करें यह सारे चीश से हमारे लिए दिया जाएगा आप सोच रहें क्या अभी हम बिल्कुल यंड ठाइम में रह रहे हैं आप जानते हैं इसी हफसे के अंदर हमें मालुम सिन करके बोलते हैं सुई करके लेकिन वो चिप है चिप लगाएंगे हर लोगों के लिए करके आपको कुछ समझ में आ रहा है तो हम कितनी नजदिक आ गए एंड टाइम में अंत समय में आ चुके हैं परमेश्र का अगवन बहुत ही जल्द में हैं अभी भी कुछ लोग आरे यारा इसे तो बोलकर 2000 साल हो गया अभी भी समय है मैं आपसे एक बात कहूं एक बार सेंटन ने लूसिफर ने एक मीटिंग को बलाया मीटिंग रखा तब उन्होंने कहा कौन जाएंगे और मेरे लिए काम करकर आएंगे अच्छे से काम करके लोगों से दुनिया में विश्वासी लोगों से मसी लोगों से तो पहला एक शैतन आया कहा मैं जाओंगा तो लूसिफर ने पूछा तो जाकर क्या कहेंगे उनसे ये शैतन ने कहा छोटा शैतन ने मैं कहूंगा मसीलों के पास जाकर या लोहों के पास जाकर अभी मतलब there is no heaven स्वर्ग करके कुछ नई ये करके मैं बताऊंगा करके तो तो शैतान ने बॉला ये बहुत लोग कभी मानेंगे नहीं वो जानते हैं स्वर्ग तो है करके कि कि उन चीज को वो अपने परिवार में भी अनुबव करते हैं इसलिए वो नहीं मानेंगे दूसरा एक चोटा शैतान आकर कहा मैं जाओंगा उन्होंने पुछा तु क्या बोलेगा इनने कहा नरग करके कुछ नहीं इसरा एक बहुती अंतकार से एक चोटा शैतान आया निकल कर वो कहा मैं जाओंगा तब लूसिफर ने पूचा तू क्या बोलेगा ये कहा मैं बोलूंगा अब तो समय नहीं है अब बहुत समय हमारे है अभी इतने जल्दी क्यों आब अमारे बहुत और समय है इसलिए अपन मसी लोग भी आजकल कहते हैं आरे अईसा अब तो बहुत समय है हमारे प्रभु येश्य मसी का आगमन के लिए और समय है और समय है प्यारों नहीं है दे टाइम बिल डिले नो लॉंगर अब तो और देर न होगी प्रकाशित्वा के दस्वेध्याय छे वचन में लिका है अब तो और देर न होगी आप ये में सुझे आप तो बहुत समय है अब हम मगन करेंगे अपनी जीवन जीएंगे मनबावने जीवन जीएंगे प्यारो अभी समय है जैसे जैसे यह को शबात ने किया वैसे वैसे आपको और मुझको करना चाहिए अगर इसे करेंगे जरूर एक बहुत बड़ी बेधारी आएगी जरूर आप और हम सारे हुआ की उपस्तिति में हम जाएंगे एक बेधारी जरूर आएगी हललूर या इसलिए आपको और मुझको अभी हमें मखन करने के लिए समय नहीं है हम अपनी मनबावनी जीवन जीने के लिए घर के अंदर बेटे हुएं कितने हम परमेश्र की वच्चन को कोज करते हैं कितनी लोग हम यहवा को कोज करते हैं कितनी लोग हम चाहती हैं, कम सके मिशी समय हम परमिष्श की बच्चन में इस्तिर रहना करके या अभी तो इतना लंबा समय है, दिन बीथा इनाई है, इतना बोर लगता है करके, चलो ये पिचर देके, वो पिचर देके, हम ये सीरियल देकें, वो सीरियल में डूपे रहें करके, अभी भी आप आइसे हैं। अब समय नहीं है प्रविश के आगमन बहुत जल्द में है जिसे हमने कहा इसराइल का प्राइम मिनिस्टर ने कहें दिया है यह कितना जल्दी हमारे देश में हमारा प्राइम मिनिस्टर प्रतान मंतरी कहेंगे बहुत जल्दी में सबको यह वैक्सिनेशन ये छिप लगाए जाएगा बहुत जल्दी में कारिय हो रही है यह लाक डाउन के समय में ही यह सारी बातें बोटत्य जिसे बहुत है हो रही है बिल गेर के साथ मिलकर हमारा प्राइम किया Questo के बारे में बात किया है वह चिप के बा मन फिर है तब हम बराका में कड़े हो पाएंगे प्रमेशिर के उपसिते में कड़े हो पाएंगे आये प्रात्न करे सुर्गी पिता प्रमेशिम तेरे दन्यवाद करता है राजा इस समय के लिए दन्यवाद जो वच्छन आपने हम से कहा प्रभु जी दन्यवाद पवितर आत नगर नगर में आप एक राजा होने के नाते भी गूमा प्रभू हम भी इसे करेंगे खुदा हमें मदद कर ये प्रभू ये वच्छन प्रभू जी हमरे देश के दुनिया की कोने-कोने तक जा सकें खुदावन ऐस नासरी के नाम से राजा लोगों के अंदर एक बिधारी को प्रभुजी उत्पन करने पाएं कुदावन आप आइस से आशिशित कर कुदावन हाललुया इस लागदाउन के समय पर भी हम प्रभुजी ऐसे बेटना नहीं चाते हैं वरन तेरी वच्छन को प्रभुजी दुनिया की कोने कोने तक ले जाने के लिए चाते हैं कुदावन आ आप हमें अगुवाय कर, हमें मदद कर आजा, तेरी वचुन को थाकि, लोग तेरी वचुन को सीख कर, तेरी वचुन को सुन कर, तेरी व्यवस्ता को सुन कर आजा, वे मन फिरें, और कुदावन तेरी उपसिती में आकर खड़े होने पाएं, मन फिरांकर, कुदावन तेरी ब कि टाइम इल डिले नो लांगर दने वादव राज्जा हमें चू जितनों इन वच्छन को सुना उन्हें आशीद कर उन्हें आशीद कर तुर उन्हें चूलें खुदावन ले तन ठर्न टू एर वर्ड ऑफादर गड़ अपकी वच्छन के और वह मन फिरें कुदावन जैसे कहता है प्रभू हम अपनी वस्तिर को नहीं अपने खुदाई को फाड़ कर तेरे पास में हम आज सकें कुदावन ऐसे अनबव हमें दे इस वच्छन को सुनने वाले हर एक विक्ति को ऐसा अनबव दे वे मन फिरें कुदावन ले दम रिपेंड लॉड हूवर इट मेबी आमेन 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 God bless you all. Take care.